ना लोगों को आवास है, ना पिने का पानी है, ना बिजली है, ना युवाओं को रोजगार है सिक्षा के मामले में भी बढ़ा लिये और साथी साथ स्वास्त की जो सेवाएं राजी में उपलब्द है और खास करके महगामा में वो बहुत ही खराब है भुकमरी के कगार पर लाकर सरकार ने राजी को खड़ा कर दिया है, युवाज रोजगार के लिए भटक रहे हैं इनी मुद्दों के साथ और साथी साथ किसानों की जो बधाली है, जिनने अपना समर्थन मूले नहीं मिल रहा मुआजे की जो राशी होनी चाहिए थे उनके पास नहीं पहुँच रही साथी साथ जो सिचाई की विवस्था कॉंग्रिस के कारेकाल में, यूपिय के कारेकाल में स्थापित किया गया था वो आज महगामा में द्वस्थ है सत्तर सार में पहली बार यह हुआ कि सुंदर जलाशे इस बार नहर में पानी नहीं मिला और महगामा में सुखाड की स्थिती रही यह डबल इंजन की नहीं डबल जुमलों की सरकार है मोधी जी अलग वादे करते हैं और अगुवर्दास जी उससे भी बढ़चर कर वादे यहां लोगों को करते हैं जमीन पर आप आप लोग मीडिया के माध्यम से आप लोगों ने जो भी सर्वे किया जो अभी आप शेयर कर रहे थे हमसे आपने देखा होगा कि लोग पेंशन के लिए आवास के लिए साफ पीने के पानी के लिए जद्दो जहट में लगे हैं सडके नहीं हैं और स्कूल जार्खन में बंद की गए पूरे जहर्खन में 14,000 स्कूल बंद करके हर गाउं में सरकारी शराब का दुकान खोला गया तो ये जहर्खन का डबल इंजन का विकास है डबल इंजन के सरकार में भ्रश्टा चार भी डबल हो गया है आवास अगर किसी को लेने जाना है तो अगर उसके पास 20,000 रुपे नहीं है तो वह आवास कभी ले नहीं सकता है साथ ही साथ अगर पेंशन की बात देखें पिछले सालों में 4 बार 5 बार 6 बार शिविड लगा करके बुड़े बुज़र्गों से फॉर्म भराया गया और उन्हें पेंशन नहीं मिल रहा चात्रृत्तियों या फिर सिक्षा के सही जो मौके हैं वो युवाओ को नहीं मिल रहा संबित पातरा जी नहीं जब प्रधान मंत्री भी आये तो उन्होंने जारकन के विकास का कोई एक मौडल बताया लेकिन जारकन के विकास का मौडल ये है कि सरकारी स्कूलों को बंद करके शराब की दुकाने खोली जा रही है आज राजी भुखमरी के कगार पर है यहां के जितने भी अनुबंदत कर्मी है उन लोगों को लाठी डंडे से नवाजा जा रहा है यहां इस राजी में के सिक्षक खुशाल नहीं है जहां जिस राजी के सिक्षक खुशाल नहीं होंगे पारा सिक्षक खुशाल नहीं होंगे जो आंगन बाडी की सेवी का सही आए खुश नहीं होंगे तो उस राज में विकास का कौन सा मॉडल स्थापित करना चाहते हैं इनके हिसाब से विकास जो है बड़ी बड़ी बिल्डिंगे इमारते हैं जिसमें यह कमेशन खा सकें लेकिन यह जमीनी बात नहीं समझ में आती कि जार्खन का विकास जार्खन के लोगों के विकास होने पर है जब तक जार्खन की जनता का विकास नहीं होगा जब तक यहां के युवा सशक्त नहीं होगे मैलाई सशक्त नहीं होगी किसान सशक्त नहीं होगे मजदूरों को ताकत नहीं मिलेगी तब तक जारकन का विकास संभव नहीं तेकि मेरे प्रात्मिक्ता बहुत साफ है मैगामा के जनता साफ पीने के पानी और सिचाई के जल से वंचित है वो मेरी प्रात्मिक्ता है मैगामा की जनता ब्लॉक और जिला के चक्कर काटते वे ब्रश्टाचार से परेशान है उस पे लगाम लगाना मेरी प्रात्मिकता है मैगामा के युवा बेरोजगार हैं और उन्हें सिक्षा के सही मौके नहीं मिल रहे हैं यहां उन्हें इसी विधान सभा में पढ़ने लिखने के सही मौके मिलें ऐसे इंस्टिटूशन्स बनें यह मेरी प्रात्मिकता है